विधानसभा चुनाव 2024 की तिथि तय हो चुकी है। ऐसे में दिग्रस दारव्हा नेर निर्वाचन क्षेत्र से बतौर निर्दलीय उम्मीदवार युवा नेता तथा सक्रिय समाजसेवी दिनेश सुकोडे चुनावी मैदान में उतरने जा रहे हैं।
युवा वर्ग, किसान सहित आम नागरिकों की बुनियादी समस्याओं को हल करने, विभिन्न जाति समुदायों के मौलिक अधिकारों की रक्षा को सुनिश्चित करने की चाह लेकर दिग्रस के युवा नेता दिनेश सुकोडे दिग्रस दारव्हा नेर विधानसभा चुनाव 2024 के निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में अपना नामांकन दर्ज करने जा रहे हैं। बीते कई सालों से राजनीति में निस्वार्थ भाव से सक्रिय इस युवा नेता ने समाज कारण से अपना रिश्ता टूटने नहीं दिया। सन 2018 में महापूर के शिकार यानी बाढ़ग्रस्तों के लिए उन्होंने अन्न छत्र चलाया। कोविड के समय भी उन्होंने जरूरतमंदों को मदद का हाथ दिया। साथ ही भीषण गर्मी के मौसम में टैंकरों से पेयजल का वितरण कर अपना सामाजिक दायित्व निभाया। शुरू से ही समाज सेवा, जरूरतमंदों की मदद में रुचि रखने वाले दिनेश सुकोडे राजनीति में भी इसीलिए सक्रिय हुए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को मदद दिलाई जा सके, क्योंकि वे जानते हैं कि सक्रिय राजनीति के माध्यम से ही समाज सेवा को प्रभावी रूप से अंजाम दिया जा सकता है। इसी सोच को लेकर वे मैदान में उतरे हैं। उनका राजनीति में रुचि लेना, जनता से जुड़े विभिन्न बुनियादी मुद्दों को लेकर सामने आना समाज के प्रति उनकी संवेदनशीलता को दर्शाता है, इसीलिए वे जनता से रूबरू हो रहे हैं। सूत्रों के अनुसार उन्होंने जहां एक तरफ वंचित बहुजन आघाड़ी से चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की है, वहीं उनके मुताबिक महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने उन्हें बतौर मनसे प्रत्याशी मैदान में उतारने का ऑफर दिया है। लेकिन फिलहाल बतौर निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में वे विधानसभा चुनाव 2024 के मैदान में उतरने की ज्यादा संभावना है। दिनेश सुकोडे इस युवा नेता का लक्ष्य साफ है और उनके लक्ष्य का नाम है जनहित, जनसेवा और जन कल्याण। INBCN news के लिए दिग्रस से जुबैर खान।